इस कहानी का शीर्षक है गंवार। इसे लिखा है तारा चंद मकसाने ने और आप तक पहुँचा रही हूँ मैं, चेतना। तो आइए सुनते हैं ये कहानी गंवार। आज मोनिका दो महीने की बीमारी की छुट्टी के बाद पहली बार ऑफ़िस जा रही थी। मोनिका की देवरानी वंदना ने अपने हाथों से मोनिका के लिए टिफ़िन तैयार किया था। वो किचन से बाहर आते हुए बोली, भाभी, आपका टिफ़िन। और मोनिका के करीब पहुँची तो मोनिका ने उसे गले से लगा लिया। मोनिका की आँखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। उसके मानस पटल पर अतीत की यादें किसी चलचित्र की भांति अंकित होने लगी। छोटे से गाँव से मायानगरी मुंबई के पौश इलाके में बहू बनकर आने वाली वंदना के लिए अपनी ससुराल की राह पहले दिन से ही कठिन बन गई थी। शादी के बाद अपनी इकलौती जेठानी के पैर छूने के लिए झुकी तो मोनिका पीछे हटते हुए बोली, ओह, what is this? ये किस जमाने में जी रही है? गवार कहेंगी। आजकल कोई पैर छूता है क्या? ये हाईटेक युग है। हाय हेलो और हक करने का जमाना है। लगता है ये लड़की एजुकेटेड भी नहीं है। फिर तो भाभी से गले मिल लो वंदना, अजीत ने हँसते हुए कहा। वंदना आगे बढ़ी तो मोनिका ने नाक सिकोड़ते हुए कहा, बस बस, दूर से ही नमस्कार कर दो, मैं मान लूँगी। वंदना दोनों हाथ जोड़कर नमस्कार कर आगे बढ़ गई। शादी के पहले दिन से ही जेठानी मोनिका का पारा सातवें आसमान पर चढ़ा हुआ था। हाईटेक सिटी मुंबई की गलियों में बचपन बिताने वाली मोनिका को किसी ठेठ गाँव की लड़की बतौर अपनी देवरानी कतई पसंद नहीं थी। मोनिका ने अपने देवर अजीत की शादी अपने मामा की इकलौती बेटी लवलीना से करवाने के लिए बहुत हाथ पैर मारे थे, पर अजीत ने उसकी एक ना सुनी थी। लवलीना मॉडलिंग करती थी और शहर के स्थानीय फ़ैशन शोज़ में नियमित रूप से शरीक भी होती थी। फ़ैशन शोज़ के लिए वो देश के अन्य शहरों में भी अक्सर जाती थी। लवलीना का ताल्लुक हाईफाई सोसाइटी से था। जुहू स्कीम इलाके में स्टार बेटे बेटियों के साथ स्वच्छंद जीवन का लुत्फ उठाने वाली लवलीना फ़िल्मों में भी अपना नसीब आजमा रही थी। मोनिका किटी पार्टियों, शॉपिंग और पिकनिक की ज़बरदस्त शौकीन थी। वो चाहती थी कि उसके परिवार में ऐसी ही कोई मॉडर्न लड़की आए ताकि जेठानी देवरानी में बेहतर तालमेल बना रहे। परंतु जब अजीत ने देहाती लड़की से विवाह कर लिया तो मोनिका के तमाम ख्वाब पत्थर से टकराए शीशे की भांति टूटकर चकनाचूर हो गए। वो जल भुनकर रह गई।
अजीत मेडिकल का छात्र था। जब वो एमबीबीएस के अंतिम वर्ष में था, तब अपने मित्र सुमित के विवाह में शरीक होने उसके गाँव गया था। वो पहली बार किसी गाँव में गया था। पर्वतों की तलहटी में बसे इस गाँव के प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर अजीत को पहली नज़र में ही इस गाँव से प्यार हो गया था। गाँव के चारों ओर आच्छादित हरियाली दूर दूर तक लहलहाते हरे भरे खेत, खेतों में फुदकती चिड़ियाँ, हरे भरे घने वृक्षों पर कलरव करते विहग और उनकी छां में नृत्य करते मोर। अमराइयों में कूकती कोयल आदि ने अजीत को इतना प्रभावित किया कि वो शादी के बाद भी कई दिनों तक अपने दोस्त के घर पर ही रुक गया था। अपने दोस्त के विवाह में ही अजीत ने वंदना को देखा था। विवाह के दो दिन पूर्व आयोजित संगीत संध्या में उसने वंदना को गाते और नृत्य करते हुए पहली बार देखा था। संगीत संध्या की रात को नींद ने अजीत की आँखों से किनारा कर लिया। रात भर उसकी आँखों के सामने वंदना का चेहरा ही घूम रहा था। उसे लगा कि अब उसकी तलाश पूरी हो गई है। उसके दिमाग में जीवन साथी की जो तस्वीर थी, उसी के अनुरूप थी वंदना। सुमित के विवाह के बाद अजीत ने वंदना के बारे में छानबीन शुरू कर दी थी। उसने प्रवीण के पिता शिवशंकर प्रसाद से इस बारे में पूछा तो उन्होंने बताया, बेटा, वंदना राम प्रसाद की ज्येष्ठ कन्या है। वे सेवानिवृत्त अध्यापक हैं, जो दो वर्ष पहले ही सेवानिवृत्त हुए हैं। घर की गरीबी के कारण वंदना ने कक्षा दसवीं उत्तीर्ण कर स्कूल को अलविदा कह दिया था। वंदना मेरी गोद में खेली है। लड़की बहुत ही संस्कारित, सुशील और बुद्धिमान है। वंदना की आवाज़ बहुत ही मीठी और सुरीली है। वो बहुत अच्छा गाती है। प्रवीण के विवाह में संगीत संध्या में तुमने वंदना के गीत सुने होंगे। अजीत, एक बात मैं तुम्हें ये भी बताना चाहूँगा कि वंदना के विवाह की चिंता ने राम प्रसाद की नींद हराम कर दी है। उनकी बिरादरी के कई लोग वंदना को देखने आते हैं, पर दहेज पर आकर बात फिसल जाती है। वंदना से छोटी एक और बहन है। उसके हाथ भी पीले करने हैं। गत वर्ष उनकी पत्नी का अल्पावधि बीमारी के बाद आकस्मिक निधन हो गया था। उन्होंने इलाज में पैसे पानी की तरह बहाया, पर उसे बचा न सके। उनकी पत्नी का निधन क्या हुआ, इस परिवार की रीढ़ ही टूट गई।
शिवशंकर प्रसाद ने अजीत के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बेटे अजीत, राम प्रसाद मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं। उनकी दोनों बेटियाँ सुंदर, सुशील और सुसंस्कारित हैं। अगर वंदना तुम्हें पसंद है और उसे अपना जीवन साथी बनाना चाहते हो तो मुझे उनसे बात करने में प्रसन्नता होगी। शिवशंकर प्रसाद की बातों से अजीत के मन में लड्डू फूट रहे थे। वो जल्दी से जल्दी मुंबई जाकर इस संबंध में अपने माता पिता से बात करना चाहता था। शिवशंकर ने अल्पविराम के बाद कहा, बेटा, कोई निर्णय लेने से पहले अपने माता पिता से एक बार बात ज़रूर कर लेना। हो सके तो उन्हें एक बार यहाँ लेकर आ जाना। ज़रूर अंकल, मैं कोई निर्णय लेने से पूर्व माता पिता से ज़रूर बात करूँगा और मुझे पूरा विश्वास है कि मेरी पसंद ही मेरे माता पिता की पसंद होगी। अंकल, वंदना तो मुझे पहली नज़र में ही पसंद आ गई है। मैं ऐसी ही लड़की को अपनी जीवन संगिनी बनाना चाहता हूँ, जिसका मन स्वच्छ, कांच की तरह पारदर्शक हो, जिसके आर पार सहज देखा जा सकता है। वंदना का मन ताल के स्वच्छ जल की तरह निर्मल है, जिसके भीतर सहजता से झाँक कर तल को देखा जा सकता है। अंकल, सुमित के विवाह के दौरान हमारी कई बार मुलाकातें हो चुकी हैं। मैं कल ही मुंबई जा रहा हूँ। आप चाहें तो वंदना के पापा से बात कर सकते हैं। अजीत उत्साहित होकर बोल रहा था। ठीक है, मैं कल ही उनसे बात कर लेता हूँ, शिवशंकर ने कहा। अजीत ने मुंबई पहुंचकर जब अपने मम्मी पापा और भैया भाभी से इस बारे में बात की तो मोनिका भाभी क्रोधित हो गईं। उन्होंने नाराज़गी व्यक्त करते हुए कहा, अरे अजीत, मैंने तो लवलीना से तुम्हारे लिए बात कर रखी है। मुंबई जैसे शहर में गाँव की अशिक्षित और गंवार लड़की लाकर समाज में हमारी नाक कटवाओगे क्या? अरे भाभी, मैंने तो आपसे पहले ही कह दिया था ना कि मुझे लवलीना पसंद नहीं है। मेरी और उसकी सोच में ज़मीन आसमान का अंतर है। भाभी, मैं सीधा सादा लड़का हूँ, जबकि लवलीना हाई फाई। अजीत मुस्कुराते हुए और कुछ कहने जा रहा था, मगर मोनिका ने अजीत की बात काटते हुए कहा, क्या बुराई है लवलीना में? दिखने में किसी हीरोइन से कम नहीं है। अच्छी पढ़ी लिखी है, ऊँचे खानदान की है, हाई सोसाइटी से ताल्लुकात रखती है। भैया, तुम्हें ऐसी लड़की दिन में चिराग लेकर भी ढूँढने से नहीं मिलेगी। कहते हुए मोनिका मुँह फुलाकर बैठक में चली गई। अरे भाई, उसे अपनी पसंद की लड़की से शादी करने दो ना। तुम अपनी पसंद उस पर क्यों थोप रही हो? अजीत के बड़े भाई रोहन ने मोनिका को समझाते हुए कहा, लेकिन तब तक मोनिका अपने कमरे में जा चुकी थी।
दो दिनों बाद अजीत अपने माता पिता को लेकर वंदना के गाँव पहुँच गया। वंदना सभी को पसंद आ गई। अजीत की मम्मी ने तो वंदना के हाथ में शगुन भी दे दिया। चटमंगनी और पटब्याह हो गया। मोनिका की नाराज़गी के बावजूद वंदना इस घर की बहू बनकर आ गई। वंदना को विवाह के पहले दिन से ही अपनी जेठानी मोनिका की नाराज़गी का शिकार होना पड़ा था। वो बात बात पर वंदना पर ताने कसती थी, लेकिन वंदना ने मानो विनम्रता का चोगा पहन लिया हो। वो मोनिका के तानों पर चू तक न करती, चुपचाप सहन करती रही। वंदना जानती थी कि शब्द से शब्द बढ़ता है, सो उसके लिए इस वक्त खामोश रहना ही उचित है। उसे विश्वास था कि समय सदैव एक समान नहीं रहता है, ये परिवर्तनशील है, एक दिन उसका भी वक्त बदलेगा। समय बीत रहा था। मोनिका एक सरकारी बैंक में नौकरी करती थी, सो वो हमेशा अपना टिफ़िन खुद बनाकर सुबह नौ बजे अपनी स्कूटी से बैंक चली जाती थी और शाम को पाँच बजे के आसपास लौटती थी। वंदना से मोनिका इस कदर नाराज़ थी कि वो उसके हाथ की चाय तक नहीं पीती थी। मोनिका के बैंक जाने के बाद ही वंदना का किचन में प्रवेश होता था। वंदना के सास ससुर मोनिका के तेज तर्रार स्वभाव से भली भांति परिचित थे, सो वो हमेशा खामोश ही रहते थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, पर किसी को क्या पता था कि कोई अनहोनी उनके दरवाजे पर जल्द ही दस्तक देने वाली है। एक दिन शाम को बैंक से लौटते वक्त किसी टेंपो ने मोनिका की स्कूटी को पीछे से ज़ोर से टक्कर मार दी। मोनिका ने हेलमेट पहना हुआ था, इसलिए उसके सिर पर चोट नहीं आई, मगर उसके दाएँ हाथ और बाएँ पैर पर गहरी चोट आई थी। किसी भले व्यक्ति ने अपनी कार से मोनिका को नज़दीक के अस्पताल में पहुँचाया था। अस्पताल से फोन आते ही अजीत और वंदना तुरंत अस्पताल पहुँचे। मोनिका के पति रोहन ऑफ़िस के काम से भोपाल गए हुए थे। अजीत ने देखा कि मोनिका आईसीयू में है। डॉक्टरों ने बताया कि वो अभी बेहोशी की अवस्था में है, कुछ देर में उसे होश आ जाएगा। हेलमेट की वजह से उसके सिर में कोई चोट नहीं आई, मगर वो घबराकर बेहोश हो गई है। उसके हाथ और पैर में गहरी चोट लगी है, फ्रैक्चर भी हो सकता है। एक्सरे रिपोर्ट आने के बाद पता चल जाएगा। कुछ ही देर में मोनिका को होश आ गया। डॉक्टर ने अजीत को इशारे से अंदर बुलाया। अजीत ने मोनिका को बताया कि वो बिल्कुल ना घबराए, उसके हाथ और पैर में ही चोट लगी है, सिर में कहीं चोट नहीं आई है।
एक्सरे से मालूम पड़ जाएगा कि फ्रैक्चर है या नहीं। कुछ ही देर बाद डॉक्टर ने एक्सरे देखकर अजीत को बताया कि मोनिका के दाएँ हाथ और बाएँ पैर में फ्रैक्चर है। उसे करीब एक सप्ताह अस्पताल में रहना पड़ेगा। अजीत ने फ़ोन द्वारा रोहन को घटना की जानकारी दे दी। करीब दो सप्ताह के बाद मोनिका को अस्पताल से छुट्टी मिली। अजीत और वंदना के साथ मोनिका घर पर आई। घर के दरवाजे पर मोनिका को रोककर वंदना ने कहा, भाभी, अब आप अपने लिए पानी का गिलास तक नहीं भरोगे। डॉक्टर ने वैसे भी आपको पूरे दो महीने आराम करने की सलाह दी है। फिर आपके एक हाथ और एक पैर पर प्लास्टर चढ़ा है, सो आपको अब आराम की सख्त ज़रूरत है। आज से आप मुझे कोई भी और किसी प्रकार का काम करने के लिए कहने में कोई संकोच नहीं करोगी, ऐसा मुझसे वादा करो, तभी आपको मैं घर के अंदर आने दूँगी। ये कहने के साथ ही वंदना बीच दरवाजे पर खड़ी हो गई। मोनिका की आँखों से आँसू छलक पड़े। उसने वंदना को एक हाथ से अपनी ओर खींचते हुए उसका माथा चूम लिया और रुंधे कंठ से बोली, वंदना, मुझे माफ़ कर देना। मैंने तुम्हें ना जाने क्या क्या कहा और तुम्हें बेवजह परेशान भी बहुत किया। तुम पिछले दो सप्ताह से सब कुछ भुलाकर मेरी सेवा में समर्पित हो गई। इतनी सेवा तो अपना भी कोई नहीं करेगा वंदना। तुम्हें इस घर में आए अभी सात महीने ही हुए हैं, पर तुमने अपनी मृदुवाणी और विनय भाव से हम सब का दिल जीत लिया। मुझे अजीत की पसंद पर गर्व है। वंदना, तुम्हारे बर्ताव से एक बात मेरी समझ में आ गई कि गाँव की लड़की अशिक्षित हो सकती है, मगर असंस्कारी नहीं। तुम पारिवारिक एटिकेट्स की जीती जागती मूरत हो। वंदना, प्लीज़, पहले तुम मुझे माफ़ कर दो तो ही मैं घर में प्रवेश करूँगी। भाभी अपनी बड़ी बहन के समान है, जिसे अपनी छोटी बहन को डांटने और फटकारने का हक तो होता है ना। फिर भला मुझे बुरा क्यों लगेगा? आप माफ़ी की बात करके मुझे शर्मिंदा ना करें, ये तो आपका विनय है भाभी, कहते हुए वंदना ने अपनी जेठानी को बाहों में भर लिया। अरे भाई, देवरानी और जेठानी की डायलॉग बाजी खत्म हो गई हो तो हम अंदर चलें क्या? मुझे और अजीत को ज़ोर से भूख लगी है। दरवाजे के बाहर खड़े रोहन ने अजीत की ओर देखकर मुस्कुराते हुए कहा। हाँ हाँ भाई साहब, खत्म हो गई है हमारी डायलॉग बाजी। आप सब भीतर आइए, मैं भाभी को कमरे में बिठाकर आप सभी के लिए चाय नाश्ता बनाती हूँ, कहते हुए वंदना ने अपने दोनों हाथ मोनिका की तरफ़ बढ़ा दिए, जिन्हें उसने कसकर पकड़ लिया और धीरे धीरे वंदना का सहारा लेते हुए अपने कमरे की ओर बढ़ने लगी।
अरे भाभी, आप कहाँ खो गई हो? अब तो मेरा हाथ छोड़ो ना। आपने कब से इसे कसकर पकड़ रखा है। आपको बैंक जाने में देरी हो रही है, वंदना ने कहा। ओह, सॉरी वंदना, मैं तो अतीत में पहुँच गई थी। कहते हुए मोनिका ने वंदना के हाथ से टिफ़िन लिया और अपने पति रोहन के साथ धीरे धीरे सीढ़ियों से उतरने लगी।